नमस्कार, News Bulletin में आपका बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं गीतिका पांडे। कभी कभी वक्त ही बुरा चल रहा हो तो क्या कर सकते हैं। कहते हैं कि वक्त बहुत बलवान होता है, वक्त के आगे किसी की नहीं चलती। कभी कभी इंसान की ज़िंदगी में कुछ ऐसे हादसे घट जाते हैं जिसमें उसकी कोई गलती नहीं होती, लेकिन फिर भी अच्छा खासा खामियाजा उसे भुगतना पड़ता है। कुछ ऐसा ही वाकया पेश आया इस वीडियो में। इस वीडियो में सड़क के किनारे एक बेंच पड़ी है जिस पर दो व्यक्ति बैठे हुए हैं। एक व्यक्ति मोबाइल चला रहा है, तभी अचानक दूसरा व्यक्ति उठकर चला जाता है। इतने में ही सामने से एक बाइक सवार तेज गति से आता है और मोबाइल चलाते हुए व्यक्ति के हाथों से मोबाइल लेकर रफू चक्कर हो जाता है। ये सब कुछ इतनी जल्दी में घटित हुआ कि मोबाइल वाला व्यक्ति कुछ समझ ही नहीं पाता। वो उठकर बाइक सवार के पीछे भागता है, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। बाज की तरह झपट्टा मारकर बाइक सवार अचानक से उस व्यक्ति का मोबाइल छीन लेता है। अब इस वीडियो में अगर देखा जाए तो सीधे तौर पर मोबाइल चलाने वाले व्यक्ति की कोई गलती नहीं है। वो मोबाइल चलाने की एक सामान्य सी प्रक्रिया कर रहा है, जैसे हम सब करते हैं। लेकिन अगर वो व्यक्ति ज़रा सा सतर्क और सचेत होता तो उसका मोबाइल बच सकता था। आज के युग में जब आपराधिक घटनाएं अपने चरम पे हैं, अपराधी बेहद शातिर हो गए हैं, ऐसे समय में हमें आवश्यकता से अधिक सजग जागरूक रहना बेहद ज़रूरी है। अगर वो व्यक्ति पब्लिक प्लेस पर इतनी मसरूफियत के साथ मोबाइल ना चला रहा होता, टाइट हाथों से मोबाइल पकड़े होता, तो शायद ये वारदात होने से रोकी जा सकती थी। तो हम आपसे यही अपील करते हैं कि जब भी आप पब्लिक प्लेस पर जाएं या किसी ऐसी जगह पर जहां भीड़ भाड़ बहुत हो, तो अपने मोबाइल और अन्य कीमती सामान का ध्यान रखें और मोबाइल चलाने में इतने मसरूफ़ ना हो जाएं कि चोर या लुटेरे आपका मोबाइल लेकर नौ दो ग्यारह हो जाएं।